स्पिनर्स का टेस्ट, बैटिंग ऑर्डर होगा चेक, किन सवालों के जवाब तराशने उतरेगा भारत। जी हां, बहुत स्वागत है आपका खेल का अड्डा में, मैं हूं आपके साथ सुदीप राजपूत। विश्व कप में इंग्लैंड की टीम 5 अक्टूबर को अपना पहला मैच खेलने मैदान पर उतरेगी, तो टीम इंडिया का पहला मुकाबला 8 अक्टूबर को होगा। मगर उससे पहले दोनों ही टीमें आज अपना पहला अभ्यास मैच खेलेंगी। 5 अक्टूबर से शुरू होने जा रहे वर्ल्ड कप से पहले भारतीय टीम अपनी तैयारियों को परखने के लिए आज बारसपारा स्टेडियम में इंग्लैंड के खिलाफ अपना पहला वार्म अप मैच खेलेगी। ऐसे में दोनों टीमें अपने अधिक से अधिक खिलाड़ियों का उपयोग कर सकती है। वैसे कोई भी टीम इस मैच में अपनी रणनीति का खुलासा करने से बचना चाहेगी। इंग्लैंड ने पिछले कुछ वर्षों में तीनों प्रारूपों में अपनी रणनीति में बदलाव की है और उसके पास मजबूत बैटिंग ऑर्डर है। Jonny Bairstow, Jos Buttler, David Malan, Ben Stokes, Harry Brooks, यानी कि हैरी ब्रुक्स का जब दिमाग में नाम आता है तो आपको पता होगा कि ब्रुक्स कितने बेरहम हैं, कितनी बेरहमी की तरह वो बॉलरों की पिटाई करते हैं। आपने टेस्ट में देखा होगा 12 मैचों में हैरी ब्रुक्स के नाम लगभग ग्यारह सौ बयासी रन हैं, जिसमें 4 शतक निकले हैं और जिनका हाईएस्ट रन 186 है। अगर बात की जाए लियम लिविंगस्टोन को, तो उनको कोई हर कोई जानता है। लियम लिविंगस्टोन और मोइन अली जैसे बल्लेबाज किसी भी तरह के आक्रमण को ध्वस्त करने में सक्षम हैं और ऐसे में भारतीय गेंदबाजों को खुद को परखने का मौका मिलेगा, स्पिनर्स को परखने का मौका। भारत के चाहे हम बात कर लें स्पिनर्स कुलदीप यादव, रविचंद्रन अश्विनी, जिनका लगभग लंबे समय बाद टीम में वापसी हुई है, और आपके सर रवींद्र जडेजा के पास खुद को परखने का या अच्छा मौका होगा। इस मैच में भारत के सभी गेंदबाजों को कुछ ओवर करने को मिल सकते हैं। इंग्लैंड की टीम सबसे मजबूत पक्ष उसकी बल्लेबाजी में गहराई का होना है। ऑलराउंडर सैम कुरन आठवें और क्रिस वोक्स नौवें नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरते हैं। बात की जाए भारतीय बल्लेबाजों में श्रेयस अय्यर को मध्य क्रम में जगह मिलना तय है। वहीं स्पिनरों की अच्छी तरह से खेलते हैं, लेकिन अक्सर चोटिल हो जाने के कारण उनका मामला गड़बड़ हो जाता है। ऐसे में ईशान किशन परिदृश्य में आते हैं, जो बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं। उन्होंने जितने भी उनको मौके मिले, प्रत्येक मौके को बल्लेबाजी क्रम में खुद को सही साबित किया है। नॉर्थ ईस्ट स्टेट असम की राजधानी guwahati में आज बात की जाए तापमान की, तो अधिकतम तापमान 36.6 डिग्री रहने की उम्मीद है, जो रात में गिरकर 25.6 डिग्री तक हो जाता है। बारसपारा क्रिकेट स्टेडियम बल्लेबाजों के लिए स्वर्ग माना जाता है, यानी कि वो जो पिच है उस पर बल्लेबाजों की बल्ले बल्ले होती है। पिच में अच्छी उछाल होती है, जिससे शॉट मेकिंग आसान हो जाती है। जैसे जैसे खेल बढ़ता है स्पिनर अपना जादू दिखाने लगते हैं। यहाँ आखिरी वनडे इंटरनेशनल भारत और श्रीलंका के बीच खेला गया था, जिसमें मेजबान को 67 रन से जीत मिली थी। विराट कोहली के 113 रन के बूते भारत ने 373 का विशाल स्कोर खड़ा किया था।
श्रीलंका के लिए कप्तान दसुन सनाका ने अट्ठासी गेंदों में शतक बनाया था। यानी कि आप इसको सीधे रूप से कह सकते हैं कि जो guwahati में आज मैच होने वाला है ये बल्लेबाजों के लिए स्वर्ग पिच इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर बल्लेबाजों की तूती बोलती है, कोई भी गेंदबाज हो। हाँ, ये हो सकता है कि जब से जैसे खेल आगे बढ़ता है स्पिनरों का बोलबाला होता है, लेकिन स्टार्टिंग में जो पेसर्स होते हैं, जो तेज गेंदबाज होते हैं, उनकी जमकर कुटाई होती है। फिलहाल खेल का अड्डा में इतना ही। धन्यवाद।